सबसे पहले हम बनाएंगे फ्रेपेचिनो पॉप्सिकल उसके लिए मैंने यहां पर नैस कैफे का फ्रेपेचिनो पाउच आता है तो एक छोटा वाला पाउच हमने ले लिया है जो 30 रुपीज का आता है तो उस पूरे पाउच को हम एक बोल में निकाल लेंगे और इसमें हम डालेंगे 1 फोट लाज इतना पानी क्योंकि इस पाउच में मिल्क पाउडर एड रहता है इसलिए मैंने यहां पर पानी उसकिया है अब चाहे तो यहां पर दूद भी एड कर सकते हैं फिर इसमें यहां पर हमने वन टेबल स्पून जितनी पाउडर शुगर ली है उसको डाल देंगे और इसको अच्छे से एक बार हैंड ब्लाइंडर की हेल्प से मिक्स कर लेंगे थाकि हमारा स्मूथ और देखिए मी बिल्कुल अच्छे से फ्रेपेचिनू रैदी है तो अभी इसको हम एक पॉप्सिकल मोल्ड में डाल देंगे उपर तक हम इसको फिल कर लेंगे और यहाँ पर देखे मैंने cookies का packet लिया है cookies के हम छोटे छोटे टुकडे करके इसमें डाल देंगे और धकन लगाके इसको हम 4-5 गंटे के लिए freezer में रखेंगे और दूसरा हम बनाएंगे Oreo popsicle उसके लिए मैंने यहाँ पर Oreo का packet ले लिया है उसमें से हम 4-5 Oreo की biscuit को इस तर ऐसे तोड़ के डाल देंगे फिर इसके अंदर हम डालेंगे 1-4 ग्लाश जितना दूद और दूद के साथ में इसमें हम एड़ करेंगे 1 टेवल स्पून जितनी चीनी और इसको स्पून से ही अच्छे से mix कर लेंगे जब तक कि हमारे biscuit दूद में अच्छे से melt ना हो जाए आप चाहे तो इसको mixer grinder में भी grind कर सकते हैं या फिर hand blender से भी blind कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर spoon से कर रही हूँ ऐसा करने से हमारे दूद में Oreo की थोड़े-थोड़े से crunch रहेंगे इससे हमारा Oreo popsicle और भी जादा tasty लगेगा तो यहाँ पर हमारा दूद बिल्कुल ready है तो इसको हम उपर तक अच्छे से popsicle mold में फिल कर लेंगे और फिर जेखे जो भी हमारे Oreo के मोटे टुकड़े रहे गए हैं इसको स्पून से अलग से लेके थोड़ा सा उपर से डाल देंगे और फिर धकन लगा के इसको हम चार से पांच खंटे के लिए अच्छे से फ्रीज करेंगे तीसरा हम बनाएंगे बहुत ही इजी और टेस्टी पॉप्सिकल तो यहाँ पर टू टेबल स्पून जितना हम टैंग का पाउडर ले लेंगे और इसके अंदर हम में लाएंगे वन फोट कब जितना पानी और इसको बस अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम पॉप्सिकल मोल्ड में डालके बस चार से पांच खंटे के लिए फ्रीज करेंगे यहाँ पर हमारा बहुत ही बढ़िया और फटा-फट से बनने वाला टैंग ओरेंज पॉप्सिकल रेडी हो जाएगा तो अभी नेक्स्ट हम बनाएंगे लैमन सोडा पॉप्सिकल बहुत ही चटपटा टेस्टी खटा मीठा लगता है यह तो यह अब जरूर ट्राइ करें तो यहाँ पर हम पहले एक निम्बू का रस ले लेंगे रस को हम अच्छे से निकाल लेंगे यहाँ पर अच्छे से निम्बू का रस निकल जाने के बाद में 2 टेबल स्पुन जितने हम इसमें डाल देंगे पाउडर शुगर और थोड़ी सी इसमें हम डालेंगे काले मिश पाउडर, थोड़ा सा हम डालेंगे बुने हुई जीरे का पाउडर और थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे वाइट नमक, थोड़ा इसमें हम डालेंगे काला नमक और इन सभी मसालो और चीनी को निम्बू की रस में पहले अच्छे से mix करेंगे और फिर इसके अंदर हमें पाने नहीं डालना है पाने की जगा इसमें हम डाल देंगे अगर आपके पार सोडा नहीं है तो आप इसमें स्प्राइट भी यूसे कर सकते हैं अभी इसको हम एक popsicle mold में डाल देंगे और धकन लगा कि इसको भी हमें चार से पांच घंटे के लिए फ्रीज करना है सेट होने के लिए अभी हम बनाएंगे हमारा बहुत ही इंट्रस्टिंग popsicle उसके लिए मैंने यहां पर पल्स चॉकलेट ले ली है पल्स चॉकलेट जो है वो सभी को बहुत ही पसंद होती है तो यहां पर हमने पल्स कैंडी ले ली है इसको हम रैपर में से बाहर निकाल लेंगी और एक छोटे बरतन में डाल लेंगे तो अभी यहां पर इसमें हमें लाएंगे वन फोर ग्लास इतना पानी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक मिक्स करेंगे जब तक कि हमारी जो पर्स वाली कैंडी का जो पाउडर है वो हमारे पानी में अच्छे से मिक्स और डिजॉल्व न तो यहाँ पर हमारा pearls candy popsicle के लिए जो पानी है वो ready है तो अभी इसको हम एक popsicle mold में डालके इसको भी हम धकन लगाके 4-5 गंटे के लिए freeze करेंगे लेकिन अगर आपके पास time है तो आप इसे overnight सभी popsicle को freeze कर सकते हैं तो यह ज़्यादा अच्छे से set होंगे तो अभी यहाँ पर हम बनाएंगे हमारा last वाला popsicle तो यहाँ पर यह बच्चों का special है, kids special है तो यहाँ पर मैंने एक packet gems ली है उसके अंदर हमने 1 fourth cup दूट डाल दिया है और 1 table spoon ही इसमें हम चीने डाल देंगे इन सभी चीजों को अच्छे से mix करेंगे यहाँ पर पहले spoon से mix करेंगे फिर हम इसको mixer grinder में या फिर hand blender से इस तरह से mix करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने gems यूज की है तो इसको mix करने के लिए हमें इन सब चीजों की जरुवत होगी तो अच्छे से mix हो जाने के बाद में यहाँ पर हम हमारे दूद को एक popsicle mold में डाल देंगे और जो भी gems के chunks बच गए हैं थोड़े से टुकडे बच गए हैं उनको spoon से लेके हम popsicle mold में डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से cover करके freeze करेंगे और यहाँ पर हमारा gems वाला popsicle भी ready हो जाएगा तो यहाँ पर देखे मैंने आपको इस वीडियो में 6 तरह के बहुती easy popsicle बताए हैं तो यहाँ पर इन सभी popsicle को हम देखे इस तरह से stand में लगा लेंगे और इसको हम 4-5 खंटा के लिए कम से कम नहीं तो आप चाहे तो इसको overnight भी freeze कर सकते हैं तब तो यह बहुत ही अच्छे से set होंगे तो इनको हम freeze करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे popsicle अच्छे से set हो गए हैं 5-6 घंटी मैंने इसको freezer में रखा था तब देखे बहुत ही अच्छे से set हुए हैं तो अभी हम एक एक popsicle को लेंगे और इसको demold करेंगे यहाँ पर हम एक glass में पानी भर लेंगे और इस पानी के अंदर हम एक एक popsicle को इस तरह से dip करेंगे 20-30 से के लिए अच्छे से पानी में dip करने के बाद में यहाँ पर हमारे popsicle बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे इनको हलका सा press करेंगे निकल के तयार हैं आप इनको इसी तरा इम खा सकते हैं बच्चों के बहुत ही फेवरेट हैं यह तो एक बार आप इसको जरूर ट्राइ करें तो यहाँ पर देखें बिल्कुल बाजार जैसे popsicle हमने बना के तयार किये हैं इसी तरह से हम सभी popsicle को पानी में dip करेंगे जब भी बच्चों को कुछ ice cream खाने का मन हो popsicle candy खाने का मन हो तो आप उनको घर पे बना के इस तरह से दे सकते हैं तो आप भी इस popsicle recipe को फटाफ़ ट्राइ कीजिए और समर में इस cool cool popsicle candy का enjoy लीजिए तो मुझे उमीद है कि आपको मेरा ये वाला वीडियो भी जरूर पसंद आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को एक like करें इससे अपने family and friends में भी share करें और मेरे चैनल को subscribe करें और bell icon दबाएं ताकि आपको मेरे सभी new videos की notification मिल सके और आप मुझे Instagram और Facebook पे भी follow कर सकते हैं तो मिलती हूँ next video में तब तक के लिए bye bye and take care